आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये है हमारा आज का सवाल। आइए इसे हल करते हैं। त्रिभुज ABC में AB बराबर BC बराबर CA, यानी तीनों भुजाएँ बराबर हैं। परिवृत्त की त्रिज्या का अंतर्वृत्त की त्रिज्या से अनुपात क्या है? आइए दोस्तों इसे हल करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम एक त्रिभुज बनाएँगे जिसका एक परिवृत्त होगा और एक अंतर्वृत्त होगा। तो ये दोस्तों हमारा ये त्रिभुज बना जिसका दोस्तों हमें परिवृत्त और अंतर्वृत्त बनाना है। तो ये त्रिभुज की जो तीनों शीर्षों से होकर के जाए वो कहलाता है त्रिभुज का परिवृत्त। ये बाहर का जो वृत्त है इस त्रिभुज का, इस त्रिभुज का परिवृत्त कहलाएगा, बाहर का वृत्त। और AB बराबर BC, अगर हम इसको कह दें ए बी सी आपस में बराबर है, मान लीजिए भुजा है इसकी ए ए ए, तीनों भुजाएँ आपस में बराबर हैं। और अंतर्वृत्त क्या होता है दोस्तों? अंतर्वृत्त का मतलब है जो इसकी तीनों भुजाओं को स्पर्श करे अंदर से। तो ये दोस्तों ये वृत्त अंतर्वृत्त होगा, ये वृत्त यहाँ पर अंतर्वृत्त बन जाएगा जो इसके अंदर होगा और तीनों भुजाओं को स्पर्श करेगा। ये कुछ इस प्रकार से होगा, यहाँ पर स्पर्श करेगा, यहाँ पर ए बी को, यहाँ पर ए सी को और यहाँ पर बी सी को, यह अंतर्वृत्त होगा। दोस्तों ये जो रेखा होगी छोटा आर कहलाएगी अंतर्वृत्त की त्रिज्या। और दोस्तों ये जो किसी शीर्ष से केंद्र पर मिलेगी वृत्त के, ये जो शीर्ष से केंद्र पर मिलेगी ये कहलाएगी परिवृत्त की त्रिज्या बड़ा आर. तो हमें ज्ञात क्या करना है? अंतर्वृत्त की त्रिज्या से परिवृत्त की त्रिज्या से अंतर्वृत्त का त्रिज्या आर अनुपात आर ज्ञात करना है, ये हमें ज्ञात करना है। दोस्तों सूत्र होता है कि जो परिवृत्त की त्रिज्या होती है वो त्रिभुज के, त्रिभुज के तीनों भुजाओं का गुणनफल ए, तीनों भुजाएँ का गुणनफल यानी कि ए गुणा ए गुणा ए, तीनों भुजाएँ वही है, बटे में चार डेल्टा, या फिर कह लें ए गुणा बी ए बी सी, यानी कि तीनों भुजाएँ, और तीनों भुजाएँ ए बराबर बी बराबर सी है, हम लिख सकते हैं कि ए है। तो ये हो गई दोस्तों ए क्यूब बटे चार गुणे, ये दोस्तों समबाहु त्रिभुज होगा, सारी भुजाएँ बराबर हैं, तो इसका सूत्र होता है रूट तीन बटे चार ए की घात दो, ये इसका दोस्तों क्षेत्रफल होता है, चार गुणे डेल्टा, डेल्टा मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल समबाहु क्या होता है? रूट तीन बटे चार ए की घात दो, चार से चार कट गया, ए की घात दो कट गया, ये तीन से, तो बचा क्या दोस्तों ए बटे रूट तीन, ये आ गया हमारा बड़ा आर यानी कि बड़े वृत्त की त्रिज्या। और छोटे वृत्त की त्रिज्या का सूत्र होता है दोस्तों आर बराबर में डेल्टा बटे एस, एस मतलब सेमी पेरीमीटर यानी कि परिमाप का आधा, तो डेल्टा क्या हो जाएगा दोस्तों ये डेल्टा हो जाएगा मतलब ये त्रिभुज त्रिभुज का क्षेत्रफल बटे सेमी पेरीमीटर। त्रिभुज का क्षेत्रफल तो वही हो जाएगा दोस्तों, रूट तीन बटे चार ए की घात दो, root three by four A square. और सेमी पेरीमीटर क्या होगी, तीनों भुजाओं का योग यानी कि ए धन ए धन ए तीन ए पूरे के बटे दो। तो ये परिमाप का आधा हो गया। इसे हल करेंगे दोस्तों, ये हो जाएगा ए से ये घात दो कटेगी तो ऊपर बचेगा केवल ए, और ये दोस्तों दो दूनी चार हो जाएगा, यहाँ पे दो बन जाएगा, ए बटे दो बन जाएगा, और ये रूट तीन से तीन काटेंगे तो नीचे रूट तीन बचेगा, तो ये ए बटे दो रूट तीन हो गया छोटा आर. तो दोस्तों हमसे पूछा गया कि बड़ा आर का अनुपात, बड़ा आर का अनुपात छोटे आर से, तो क्या हो जाएगा ए बटे रूट तीन, ए बटे रूट तीन और पूरे के बटे में ए बटे दो रूट तीन। तो दोस्तों ए बटे रूट तीन दोनों में है, ये कट जाएगा ए से ए, रूट तीन से रूट तीन, तो बचेगा क्या एक बटे एक बटे दो। ये दो दोस्तों ऊपर चला जाएगा, तो ये बड़े वृत्त की त्रिज्या से छोटे वृत्त की त्रिज्या का अनुपात दो बन गया। आइए देखते हैं कौन सा विकल्प है, दो अनुपात एक, यानी कि दोस्तों दो बटे में कुछ नहीं बचेगा तो यहाँ पर बटे एक होगा, तो दो अनुपात एक, इसको कह सकते हैं हम दो अनुपात एक। ये आर अनुपात आर हो गया, आर अनुपात आर बराबर में दो अनुपात एक। ये है हमारा दोस्तों विकल्प ए। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।